Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको full circle cap top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 25 इंच की रखी है। अभी ऊपर से शोल्डर के लिए हमें साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी ऊपर से एक निशान हमें चौदह इंच पर लगाना है कमर की चौड़ाई के लिए। यहाँ से हम कमर का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी कमर का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। अभी नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। हिप का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें साइड से भी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और गले की लंबाई के लिए हमें चार इंच पर निशान लगाना है और एक राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। हम इसमें आगे और पीछे का गला सेम ही बनाने वाले हैं। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो पहले हम बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और एक पार्ट को निकालने के बाद हमें इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से हमारे दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी हम कैप की कटिंग करेंगे। तो जो बचा हुआ फैब्रिक था उसे मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। तो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है। तो इसी तरह से फैब्रिक को हमें फोर फोल्ड करके बिछाना है। अभी ऊपर का जो कोना है वहाँ पर हमें बैक या फ्रंट का कोई भी एक पार्ट रख देना है और आधा इंच ऊपर की तरफ शोल्डर को निकालते हुए हमें गले का राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। क्योंकि हम शोल्डर भी जॉइंट करने वाले हैं तो राउंड शेप हमें आधा इंच छोड़ते हुए ही ड्रॉ करना है। अभी हम टॉप का पार्ट हटा देंगे और कैप की लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो कैप की लंबाई मैं दस इंच की रखने वाली हूँ। आप अपनी पसंद से कैप की लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
अभी जो हमने गले का राउंड शेप ड्रॉ किया है, वहाँ से हमें पूरे राउंड में 10 इंच पर निशान लगाते जाना है इस तरह से, और एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है 10 इंच पर निशान लगाते हुए। तो देखिए मैंने राउंड शेप ड्रॉ कर लिया है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है। अभी जहाँ पर हमारा शोल्डर है वहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे ताकि हमें कैप को लगाने में आसानी हो। तो देखिए इस तरह से हमारी कैप नज़र आएगी। इसे हम खोलेंगे तो ये इस तरह से कुछ पूरा सर्कल नज़र आएगा। अभी एक पार्ट को हम सीधा रखेंगे और उसके ऊपर दूसरा पार्ट उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। अभी हम पहले इसके आर्म होल बना लेंगे। तो उसके लिए मैंने ये तिरछी पट्टी ली हुई है। तो सीधी साइड से ही पट्टी को आर्म होल के ऊपर रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देना है। और इसी तरह से दूसरी साइड के आर्म होल के ऊपर भी हम पट्टी को अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड पर मोड़ देना है। तो देखिए मैंने इस तरह से आर्म होल के ऊपर पट्टी को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी हम इसमें कैप अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें उल्टा रखना है। टॉप पार्ट को हम उल्टा रखेंगे और ये जो हमारी कैप है उसे भी हमें उल्टा ही रखना है। तो दोनों साइड पर जो हमने कट लगाया था उस कट को हमें शोल्डर के ऊपर इस तरह से रखना है। कट को और शोल्डर को मिलाते हुए हम पहले इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे और पिन से सिक्योर कर लेने के बाद हमें इसमें पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है। तो मैंने सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे-छोटे से कट लगाएंगे और कट लगाने के बाद ये जो हमारी कैप है इसे हमें सीधी साइड पर पलट देना है। अच्छे से हमें इसे सीधी साइड पर निकाल लेना है। देखिए इस तरह से। उसके बाद पूरे राउंड में हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगा देंगे और कैप की जो बॉर्डर है उसके ऊपर अगर आप स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है, या फिर आप इसकी बॉर्डर को इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए भी सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने कवर सिलाई लगा दी है और कैप को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। पूरे राउंड में मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है डबल फोल्ड करते हुए। अभी कैप को हमें इस तरह से अंदर डाल लेना है और दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ही हमारा full circle cap top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.